हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। तो फ्रेंड, पालक का नाम सुनते ही भाग जाने वाले बच्चे हो या बड़े, पालक की इस recipe को मांग मांग के खाएँगे। तो आज हम आपके लिए लेके आए हैं पालक की ऐसी मज़ेदार सी recipe जिसे खाना तो दूर की बात है, आपने पहले कभी देखी भी नहीं होगी। वैसे तो आपने पालक को बहुत बार बनाया होगा, खाया होगा, दूसरों को खिलाया होगा, लेकिन एक बार मेरे तरीके से पालक इस recipe को बना के देखिए, आप पुराने सारे तरीके भूल जाएँगे, इसकी मैं गारंटी लेती हूँ। तो आज मैं आपके साथ पालक की एकदम मज़ेदार सी नई recipe शेयर करने वाली हूँ। आशा करती हूँ कि ये recipe आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। recipe पसंद आए तो दिल खोल के इस recipe को शेयर करना, क्योंकि पालक में पाया जाता है आयरन और यहाँ पे हमने लिया है मसूर की दाल जो प्रोटीन से भरपूर होती है। तो वैसे बच्चे दाल खाने में बहुत ज़्यादा नखरे करते हैं, तो इस recipe में वो पालक भी खाएंगे और साथ में दाल भी खाएंगे, तो बहुत ज़्यादा हेल्दी recipe होने वाली है। आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो यहाँ पे देखिए मैंने क्या लिया, यहाँ पे मैंने लिया है पालक। तो यहाँ पे मैंने जो पालक लिया है वो थोड़ा सा बड़े बड़े पालक लिया है। आपको भी इस recipe में बड़े पालक का इस्तेमाल करना है, अगर नहीं मिलता है तो छोटे वाले पालक के साथ भी बना सकते हैं, क्योंकि इसका टेस्ट अच्छा होता है। यहाँ पे मैंने धुली हुई मसूर की दाल का इस्तेमाल किया। अगर आपके पास मसूर की दाल धुली वाली ना हो, छिलके वाली हो, तो आप उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं, या फिर आप इसकी जगह पे कोई और दाल भी इस्तेमाल कर सकते हैं अगर आपके पास ये दाल ना हो। लेकिन ये दाल बहुत ही अच्छे से क्रिस्पी होती है और बहुत ही अच्छा सा सोनापन होता है इसमें। तो ये दाल मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है, इसलिए मैं ये वाली इस्तेमाल कर रही हूँ। तो फ्रेंड, अगर आपको recipe में कुछ भी अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना, साथ ही नोटिफिकेशन बेल को ऑन करना ताकि जैसे वीडियो अपलोड करूँ आपको नोटिफिकेशन मिल पाए सबसे पहले और आप हमारी आसान recipe का फ़ायदा उठा पाएँ सबसे पहले। तो यहाँ पे देखिए मैंने एक कटोरी लिया है मसूर की दाल, जो हमारी वेट ने मुश्किल से पचास ग्राम है। अगर आपकी फैमिली लंबी है या बड़ी है तो आप इसमें दाल की मात्रा को बढ़ा सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए पालक को मैंने अच्छे से वॉश कर लिया है। तो पालक की कोई भी recipe बनाते समय आपको ख्याल ये रखना है, पालक को पहले वॉश करना है, कट करने के बाद अगर वॉश करेंगे तो अच्छा रिजल्ट नहीं आएगा। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, यहाँ पे हम इसके ये वाले भाग को निकाल देंगे क्योंकि ये हार्ड होता है, और पालक को इस तरीके से रफली कट कर लेंगे। तो फ्रेंड, आप हमारी ये मज़ेदार सी recipe कहाँ से देख रहे हैं कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जल्दी से बताइए और साथ में जगह का नाम लिखना मत भूलिएगा। किस किस को पालक खाना पसंद है जल्दी से कमेंट करके बताइए, और जिसको नहीं पसंद है इस recipe को ट्राई कीजिए, आपको पालक से प्यार हो जाएगा, इसकी मैं गारंटी लेती हूँ। तो चलिए फटाफट हम सारी पालक को कट कर लेते हैं, फिर आपसे मिलते हैं। तो यहाँ पे देखिए सारी पालक को मैंने इस तरीके से रफली मोटा मोटा कट कर लिया है। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे हम ले लेंगे नमक। तो यहाँ पे हमें एक टेबलस्पून नमक लेना है। थोड़ा सा नमक हम ज़्यादा डाल लें क्योंकि बाद में हम इसे निकाल लेंगे, तो घबराने की ज़रूरत नहीं है। एक चम्मच नमक डालना है और थोड़ा सा हम इसमें डालेंगे टर्मरिक पाउडर यानी हल्दी। हल्दी डालने से क्या होगा कि पालक का जो कलर है वो बिल्कुल भी चेंज नहीं होगा। और एक से दो बूंद ऑयल।
तो यहाँ पे आप रिफाइंड ऑयल का इस्तेमाल ले सकते हैं या फिर घी या बटर ले सकते हैं। सरसों का तेल भी डाल सकते हैं अगर आपके पास रिफाइंड ऑयल या बटर या घी ना हो। अब हम इसको अच्छे से मिला देंगे और इसको हम पाँच मिनट के लिए छोड़ देंगे। ऐसा करने से क्या होगा, पालक का जितना भी पानी होगा वो निकल जाएगा और पालक हमारा अच्छे से सॉफ्ट हो जाएगा। तो चलिए इसको साइड में रख देते हैं, तब तक दूसरा काम करते हैं। तो फ्रेंड आ गए गैस की तरफ। यहाँ पे देखिए मैंने एक पैन लिया, आप चाहें तो कढ़ाई भी ले सकते हैं, जो भी बर्तन लीजिए थोड़ा सा फैला हुआ लीजिए और थोड़ा सा भारी लीजिए। जब हमारा पैन बिल्कुल अच्छे से गर्म हो जाएगा तब इसमें हम एक छोटा चम्मच ऑयल डालेंगे। आप घी और बटर भी डाल सकते हैं। ऑयल को अच्छे से गर्म कर लेंगे। जब तक ऑयल गर्म नहीं होगा हमें कुछ भी नहीं करना है। जैसे ऑयल हमारा गर्म हो जाएगा हम इसमें एक चुटकी डालेंगे हींग। हींग डालने से बहुत ही अच्छी खुशबू भी आएगी, टेस्ट भी आएगा। सिर्फ एक चुटकी डालनी है। फिर इसके बाद हम इसके अंदर अपनी दाल को ट्रांसफ़र कर देंगे। दाल को मैंने अच्छे से कपड़े से पोंछ लिया है। यहाँ पे दाल को आपको भिगो के नहीं लेना है, इसीलिए कॉटन के कपड़े से दाल को अच्छे से भून लीजिए, सॉरी पोंछ लीजिए। फिर उसके बाद भूनिए ताकि जो धूल मिट्टी है वो निकल जाए। अब दाल को हम धीमी धीमी आंच पर अच्छे से भूनेंगे। भूनने से दो फायदे होंगे, एक तो दाल का जितना भी मॉइस्चर होगा वो ख़त्म हो जाएगा, recipe स्टोर करने में बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगी। और दूसरी बात आपका ये होगा कि दाल बहुत ही अच्छे से क्रिस्पी हो जाएगी और उसमें बहुत ही अच्छा सा सोनापन आएगा। तो यहाँ पे आपको ख्याल ये रखना है, दाल को कंटिन्यू चलाते हुए भूनना है और छोड़ के जाने की गलती नहीं करनी है। और दूसरी टिप, जो बर्तन लीजिएगा थोड़ा सा भारी तल्ले का लीजिएगा ताकि दाल जल्दी जले ना। तो यहाँ पे देखिए बातों ही बातों में दाल हमारी बिल्कुल अच्छे से भुन गई है। यहाँ पे दाल का हमें कलर नहीं चेंज करना है और ना ही इसको लाल करना है, बस दाल का कच्चापन दूर करना है और इसमें जो मॉइस्चर है वो ख़त्म करना है। तो दाल हमारी अच्छे से भुन गई है। अब इसको एक प्लेट में निकाल के ठंडा करेंगे। तो जब तक ये ठंडी हो रही है हम इसे साइड में रखेंगे और दूसरा काम करेंगे। तो फ्रेंड यहाँ पे देखिए मैंने एक कढ़ाई ले ली है। कढ़ाई को अच्छे से गर्म कर लेंगे। जब हमारी कढ़ाई अच्छे से गर्म हो जाएगी तब इसमें हम एक बड़ा चम्मच ऑयल डालेंगे। आप घी और बटर भी डाल सकते हैं। तो यहाँ पे मैं सरसों का तेल इस्तेमाल कर रही हूँ, जिससे बहुत ही अच्छी सी खुशबू भी आएगी, टेस्ट भी आएगी। तो जब भी आप सरसों का तेल ले तो आपको हमेशा ख्याल ये रखना है कि इसे अच्छे से गर्म करना है, क्योंकि इसमें कड़वापन होता है। अगर आप इसको ऐसे ही बिना गर्म किए हुए हल्के गर्म में बना देंगे तो अच्छा टेस्ट भी नहीं आएगा, लुक भी नहीं आएगा। तो तेल को इस तरीके से चेक करना है, हथेली को ऊपर रखना है। अगर आपको गर्माहट महसूस हो रही है तो समझ जाइए तेल गर्म हो चुका है। तो यहाँ पे देखिए तेल अच्छे से गर्म हो गया है। तब इसके बाद हमने एक मीडियम साइज़ की प्याज लिया है, जिसको मैंने इस तरीके से मोटा मोटा कट कर लिया, ये डाल देंगे। और यहाँ पे हम प्याज को अच्छे से कुक करेंगे। यहाँ पे हमें ख्याल ये रखना है कि प्याज को हमें गोल्डन ब्राउन करना है, लेकिन काला नहीं करना है। तो अगर आप प्याज नहीं खाते तो प्याज को स्किप कर सकते हैं। तो चलिए इसको हम 10 से 15 सेकंड पहले हाई फ्लेम पे भून लेते हैं। तो फ्रेंड देखिए 10 से 15 सेकंड मैंने प्याज को हाई फ्लेम पे भून लिया है। प्याज हमारी इस तरीके से जब हल्की सी पिंक होने लगेगी तब इसमें हम कुछ चीज़ें ऐड करेंगे। क्या ऐड करेंगे आइए आपको बता देते हैं। तो अब इसमें हम तीन ग्रीन चिली डालेंगे। अगर आपकी तीखी नहीं है तो आप चार से पाँच डाल सकते हैं, अगर तीखी है तो तीन डालना, इससे बहुत ही अच्छा सा फ्लेवर भी आएगा और टेस्ट भी आने के साथ साथ लुक भी अच्छा आएगा। फिर इसके बाद हम इसमें डालेंगे सात से आठ लहसुन की कलियाँ।
और इसको भी हम 10 से 15 सेकंड अच्छे से भून लेंगे सारी चीज़ों को वापस से। फिर इसके बाद हम इसमें डालेंगे एक इंच का अदरक। अदरक ज़रूर डालना, इससे बहुत ही अच्छा सा फ्लेवर आएगा। तो यहाँ पे मैंने एक इंच के अदरक को अच्छे से छील लिया है और फिर वॉश करने के बाद डाला है। आपके पास अगर ऐसा अदरक ना हो यानी साबुत वाला, तो आप इसकी जगह पे अदरक का पेस्ट भी इस्तेमाल कर सकते हैं। फिर इसके बाद हम इसमें डालेंगे ब्लैक पेपर यानी काली मिर्च। वो कितनी डालनी है, वो 12 से 13 डालनी है। इससे बहुत ही अच्छी खुशबू भी आएगी, टेस्ट भी आएगी। और इसका जो तीखापन होता है काली मिर्च का, ब्लैक पेपर का, वो हम जब खाते हैं और थोड़ी देर तक हमारी ज़बान पर हमको महसूस होता है। तो यहाँ पे देखिए सारी चीज़ों को हमें वापस से भून लेना है। फिर इसके बाद हम इसके अंदर क्या डालेंगे, हम इसमें डालेंगे नारियल। तो यहाँ पे मैंने दो सूखे नारियल यानी दो चम्मच सूखे नारियल को इस तरीके से कट करके डाला है। अगर आपके पास प्रेस हो तो आप उसको भी इस्तेमाल कर सकते हैं, या फिर अगर आपके पास नारियल ना हो तो आप इसकी जगह पे सफ़ेद तिल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब इसके बाद इसके अंदर क्या जाएगा, आइए आपको बता देते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है जो टेस्ट को बिल्कुल इन्हेंस करने के साथ साथ आपको पेट के लिए भी बहुत लाभकारी है, वो है हमारी मोटी वाली सौंफ। एक चम्मच जाएगी और आधा चम्मच हम डालेंगे जीरा। तो सौंफ का आधा जीरा जाएगा, सिंपल सा मेज़रमेंट है। और ये आपको लास्ट में डालना है क्योंकि इसको पकने में बहुत ही कम टाइम लगता है। तो यहाँ पे देखिए प्याज हमारी बिल्कुल अच्छे से गोल्डन ब्राउन होना शुरू हो गई है, लेकिन काली नहीं हुई है। तो अब हम क्या करेंगे, गैस के फ्लेम को बंद कर देंगे और इसको हम निकाल लेंगे। यहाँ पे प्याज को मैंने हल्का सा गोल्डन ब्राउन किया है, बहुत ज़्यादा काला नहीं किया है। ये देखिए, और ये तो थोड़ा सा जीरा बचा है, इसको हम इसी में रहने देंगे। ये देखिए, अब इसको हम ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे, तब तक हमारी दाल जो ठंडी होगी उसके साथ हम काम करेंगे डियर। तो यहाँ पे देखिए सबसे छोटा वाला मिक्सी का जार ले लिया है, बड़े वाले का इस्तेमाल नहीं करना है, ना ही मीडियम वाला, जो सबसे छोटा वाला जार होता है उसी का इस्तेमाल करना है इस recipe में, क्योंकि इसी में बिल्कुल अच्छे से हमारा काम हो पाएगा। तो यहाँ पे देखिए दाल बिल्कुल अच्छे से ठंडी हो गई है, इतनी ठंडी होगी कि हम इसे आराम से छुपा रहे हैं, गर्म दाल को नहीं पीसना है। अब हम दाल को ट्रांसफ़र कर देंगे। ये देखिए दाल को मैंने ट्रांसफ़र कर दिया है। और अब इसके अंदर हम क्या डालेंगे, नमक डालेंगे जो हम हाफ टी स्पून डालेंगे, और थोड़ा सा हम इसके अंदर डालेंगे चाट मसाला, जिससे ये recipe काफ़ी ज़्यादा चटपटी बनेगी। अगर आपके पास चाट मसाला ना हो तो आप इसकी जगह पे नींबू का रस डाल सकते हैं या फिर ड्राई आमचूर पाउडर यानी खटाई का इस्तेमाल कर सकते हैं। थोड़ा सा हम इसके अंदर डालेंगे, यहाँ पे हींग डाला है एक चुटकी, और थोड़ा सा भुना हुआ जीरा का पाउडर डाल देंगे। बस इतनी चीज़ डालनी, इससे ज़्यादा नहीं, इससे कम नहीं। अब इसको कवर करके हम बिल्कुल अच्छे से इसका पाउडर बनाएंगे। तो चलिए पाउडर बना के लेके आते हैं, फिर आपको दिखाते हैं। यहाँ पे आपको पानी बिल्कुल भी नहीं डालना है और जार आपका बिल्कुल अच्छे से सूखा होना चाहिए, इस बात का ख्याल रखना है। गीले जार में इसको नहीं पीसना है, नहीं तो आप recipe को स्टोर नहीं कर पाएंगे। तो चलिए पीस के लेके आते हैं, फिर आपको दिखाते हैं। तो फ्रेंड यहाँ पे देखिए मैंने इसको पीस लिया है, पीसने में बिल्कुल भी दिक्कत नहीं होती, अच्छे से पाउडर बन जाता है।
और ये देखिए कितना बढ़िया तरीके से पाउडर बन गया है, दानेदार बिल्कुल अच्छे से। और अब हम क्या करेंगे, एक बड़े साइज़ का बर्तन ले लेंगे और उसके अंदर अपने इसको ट्रांसफ़र करेंगे सारा का सारा। देखिए कितना ढेर सारा हो गया है। और यहाँ पे देखिए ट्रांसफ़र करने के बाद अब हम क्या करेंगे, अब इसके अंदर हम डाल देंगे ढेर सारा हरा धनिया। आप पुदीना भी डाल सकते हैं, अगर आपके पास पुदीना भी ना हो तो आप इसकी जगह पे कड़ी पत्ता भी डाल सकते हैं। और अब हम लेंगे हाफ टी स्पून तक अजवाइन, जिसको हम इस तरीके से हथेली में लेके मसल कर डालेंगे। अजवाइन डालने से बहुत ही अच्छा फ्लेवर भी आता है, खुशबू भी आती है। और थोड़ा सा हम इसमें डालेंगे मगरेल, इसको काले बीज भी बोलते हैं। अगर इसका कोई नया नाम हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। इसकी कई जगह पे कलौंजी भी बोला जाता है, आपकी तरफ क्या बोला जाता है कमेंट बॉक्स में जल्दी से कमेंट करके बताइए। फिर इसके बाद हम इसमें क्या डालेंगे, हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा ऑयल। आप घी और बटर भी डाल सकते हैं, एक से दो बूंद काफ़ी होगा, बस इससे ज़्यादा नहीं, इससे कम नहीं। फिर उसके बाद हमें क्या करना है, सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देना है। तो यहाँ पे देखिए अच्छे से मिक्स कर दिया है मैंने। और अब इसमें हम डालेंगे क्या, आइए आपको बता देते हैं, थोड़ा सा गरम मसाला जो मेरा होममेड है। अगर आपको इसकी recipe चाहिए तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करना, आपके साथ शेयर करेंगे। और थोड़ा सा टर्मरिक पाउडर यानी हल्दी, हल्दी ज़रूर डालने से बहुत ही खूबसूरत सा कलर आएगा। ज़्यादा न डालिएगा, थोड़ा ही डालिएगा। और सुंदर सा लुक देने के लिए थोड़ी सी कुटी हुई लाल मिर्च, अगर आपके पास कुटी वाली ना हो तो आप पिसी वाली भी ले सकते हैं। आप सारी चीज़ों को वापस से मिक्स करके इसको हम साइड में रख देंगे दो मिनट के लिए, ताकि जो फ्लेवर है बिल्कुल इसके अंदर समा जाए। और दो मिनट के बाद यूज़ करेंगे। तो चलिए यहाँ पे हम जार को वापस ले लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए जार को मैंने वापस से ले लिया है। अब इसके अंदर हम अपना वो मसाला डालेंगे जो हमने प्याज वाला बना के रखा था। बिल्कुल अच्छे से ठंडा हो चुका है और ठंडा होने के बाद ही डालना है। और अब इसके बाद हम इसमें डालेंगे ढेर सारे धनिया के डंठल, जिससे बहुत ही अच्छा सा टेस्ट आएगा। अगर आपके पास डंठल ना हो तो आप धनिया ही डाल सकते हैं। फिर इसके बाद हम थोड़ा सा पानी डाल देंगे, तीन से चार चम्मच, और इसको कवर करके बिल्कुल अच्छे से इसका पेस्ट बनाएंगे। उससे पहले हम इसके अंदर क्या डाल देंगे, टमाटर। तो यहाँ पे मैंने दो मीडियम साइज़ के टमाटर लिए, जिसके ना मैंने बीज निकाले और ना ही जूस निकाला है। टमाटर डालने से बहुत ही अच्छा सा जूसी सा बनेगा और बहुत ही सुंदर सा कलर आएगा। अगर आपका टमाटर लाल ना हो तो आप थोड़ा सा काश्मीरी लाल मिर्च डाल सकते हैं, जिससे कलर अच्छा आएगा। तो मेरा टमाटर लाल है, देसी टमाटर लेंगे तो बहुत ही अच्छा रिजल्ट आएगा। देसी है तो दो लीजिएगा, अगर आपका विदेशी वाला है तो आप तीन टमाटर लीजिएगा, क्योंकि वो कम खट्टा होता है। तो चलिए इसको पीस के लेके आते हैं, फिर आपको दिखाते हैं। तो यहाँ पे देखिए मैंने बिल्कुल अच्छे से इसका पेस्ट बना लिया है, बिल्कुल बेहतरीन तरीके से हमारा पेस्ट बन गया है। अब इस पेस्ट को हम ट्रांसफ़र कर लेंगे बर्तन में। तो यहाँ पे आपको ख्याल ये रखना है, ज़्यादा पानी नहीं डालना है, सिर्फ तीन से चार चम्मच डाल के इस तरीके से आपको पेस्ट बना लेना है, बिल्कुल स्मूथ सा। अगर आपका पेस्ट दरदरा है तब भी कोई बात नहीं है, लेकिन पतला नहीं होना चाहिए।
इसीलिए आपको मिक्सी का जार जो है उसको एक दो बार चला चला के रोक रोक के पीसना है। तो यहाँ पे देखिए इस तरीके से मैंने ट्रांसफ़र कर लिया है। जो लगा हुआ है उसको हम इस तरीके से फिंगर से निकाल लेंगे, क्योंकि ये वैसे तो छूटने वाला नहीं है। और थोड़ा सा हम इसमें पानी डाल देंगे, ये देखिए। और अब इसको भी हम इसके ऊपर ट्रांसफ़र कर देंगे ताकि हमारा कुछ भी वेस्ट ना हो। अब हम क्या करेंगे, अब हम इसको साइड में रखेंगे, इसको हम बाद में इस्तेमाल करेंगे डियर। तो चलिए इसको साइड में कर देते हैं। यहाँ पे अब हम क्या करेंगे, अपनी पालक को चेक कर लेंगे। तो यहाँ पे देखिए पाँच मिनट बाद पालक का हाल आप देख सकते हैं, पालक बिल्कुल अच्छे से सॉफ्ट हो चुकी है और कितना पानी अपना छोड़ चुकी है। तो देखिए आप जब इसको पाँच मिनट का रेस्ट देंगे तो आपकी पालक का भी यही हाल होगा, पालक अच्छे से सॉफ्ट हो जाएगी और इसका जो जूस है वो सारा निकल जाएगा। अब यहाँ पे आपको इसको निकालने के लिए इस तरीके से चम्मच का इस्तेमाल करना है और चम्मच से अच्छे से दबाते हुए इसका सारा रिलीज़ कर लेना है पानी। तो चम्मच से उतना अच्छे से बनेगा नहीं तो हम देसी जुगाड़ करेंगे, हाथ से इस्तेमाल करेंगे। चम्मच चम्मच जाए किनारे, हम अपना काम हाथ से करेंगे क्योंकि हम इंडियन लोगों को जब तक अपना खाना हाथ से ना बनाए स्वाद ही नहीं आता है। तो यहाँ पे देखिए अब हम सबसे छोटा वाला मिक्सी का जार जो था उसी का इस्तेमाल करेंगे। तो इस recipe में पूरा जार जो होगा वो छोटा वाला ही इस्तेमाल होगा और इस तरीके से हम इसको डालेंगे। ये देखिए, और ये जो पालक का पानी बच रहा है इसको हम यूज़ करेंगे, इसको हम वेस्ट नहीं करेंगे। तो घबराने की ज़रूरत नहीं है और ना ये सोचने की ज़रूरत है कि पालक का सारा रस निकल गया तो फिर क्या ही प्रोटीन रहा, क्या ही कैल्शियम रहा, क्या ही आयरन रहा, तो उसका इस्तेमाल हम करेंगे डियर, घबराने की ज़रूरत नहीं है। अब इसको हम बिल्कुल अच्छे से पेस्ट बना लेते हैं। तो पालक सॉफ्ट होगी, अब पेस्ट बनाने में दिक्कत नहीं होगी। तो चलिए इसको बना के लेके आते हैं, फिर आपको दिखाते हैं। तो यहाँ पे देखिए पालक का बिल्कुल अच्छे से पेस्ट बना लिया, इस तरीके से लग गया क्योंकि हमने पानी का इस्तेमाल नहीं किया था। अब इसको हम निकाल लेंगे। यहाँ पे आपको ख्याल ये रखना है कि आपको पानी नहीं चाहिए। ये देखिए इस तरीके से हमने ले लिया है क्योंकि हमने जो पालक का पानी निकाला था उसको हम इस्तेमाल करेंगे। अगर आप इसमें पानी डाल देंगे तो क्या होगा, ये पतला हो जाएगा, फिर वो पानी वेस्ट हो जाएगा। तो यहाँ पे एक बड़े साइज़ का बर्तन ले लेंगे और उसके अंदर अपना पालक वाला पानी डाल देंगे जो हमने निकाल के रखा है। ये देखिए बिल्कुल भी वेस्ट नहीं किया है। थोड़ा सा इसके अंदर ऑयल डालेंगे, एक से दो बूंद बस काफ़ी है। फिर इसके बाद हम इसके अंदर अपना पालक का पेस्ट डालेंगे एक चम्मच। और अब इसके अंदर हम डालेंगे अपना ये जो पाउडर है इसके चार चम्मच छोटे, बड़ा है तो सिर्फ दो लीजिएगा। और अब इसको अच्छे से मिक्स करेंगे।
तो देखिए इस तरीके से हमने मिक्स कर दिया है इसको बिल्कुल अच्छे से और अब इसको दो मिनट का टाइम देंगे। अगर आपको ज़्यादा जल्दी तो आप इसमें थोड़ा सा बेकिंग पाउडर या खाने वाला मीठा सोडा डाल सकते हैं, लेकिन फिर वो हेल्दी नहीं होगा। तो हम इसको दो मिनट का टाइम देंगे ताकि अच्छे से हमारा जो हमने दाल वाला पाउडर डाला है वो फूल जाए और ये थोड़ा सा गाढ़ा हो जाएगा। अभी आपको ये पतला लग रहा है, लेकिन फूलने के बाद ये काफ़ी गाढ़ा हो जाएगा, इसीलिए आपको इसमें ज़्यादा नहीं डालना है, सिर्फ चार चम्मच ही दाल डालनी है। तो चलिए इसको साइड में रखते हैं, तब तक दूसरा काम करेंगे। तो यहाँ पे देखिए वही तेल को मैंने गर्म कर लिया जो पहले था, इसमें थोड़ा सा तेल डाल दिया था और इसमें मैंने सौंफ भी थोड़ी सी डाली है। अब मैं इसमें मीडियम साइज़ का प्याज डाल दूँगी और प्याज डाल के बिल्कुल अच्छे से अब हम क्या करेंगे, प्याज को अच्छे से लाल कर लेंगे। तो प्याज को हमें बहुत ज़्यादा लाल नहीं करना है, हल्का सा बिल्कुल लाइट सा लाल करना है। तो यहाँ पे हो गई है। अब इसमें हम तेज पत्ता डाल देंगे। एक तेज पत्ते को मैंने दो भाग में तोड़कर डाल दिया है। तो देखिए इस तरीके से अब इसमें हम एक चुटकी डालेंगे हींग। हींग ज़रूर डालने से बहुत ही अच्छी खुशबू और टेस्ट दोनों आएगा। फिर इसके बाद जो हमारा ये पेस्ट रेडी था वो हम डाल देंगे सारा का सारा और इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। और अब इसमें हम क्या डालेंगे, आइए आपको बता देते हैं। बहुत ही बेसिक मसाले डालेंगे जो हर किचन में आपको आसानी से मिल जाते हैं। वो कौन-कौन से मसाले हैं अगर आपको पता है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जल्दी से बताइए। तो सबसे पहले हम इसमें डालेंगे भुना हुआ जीरे का पाउडर, फिर इसके बाद थोड़ा सा टर्मरिक पाउडर यानी हल्दी, जिससे बहुत ही अच्छा सा कलर आएगा। फिर इसके बाद अब इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा स्पाइसी बनाने के लिए लाल मिर्च पाउडर आधा चम्मच। तो देखिए लाल मिर्च पाउडर डालने के बाद अब इसमें हम एक चम्मच डालेंगे धनिया पाउडर और अब इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और यहाँ पे हम इसको धीमी धीमी आंच पर अच्छे से भूनेंगे जब तक कि हमारा मसाला अच्छे से भुन नहीं जाता है और ये ऑयल नहीं छोड़ देता है। तो मसाला भुनना है इसीलिए हम इसमें डालेंगे नमक। तो नमक हमें ज़रूर डालना है, नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालिए और थोड़ा सा ख्याल रखिए कि हमारा जो वो पेस्ट है उसमें भी नमक है जो पालक वाला है, तो इसीलिए हमने इसमें कम ही नमक डाला है। और अब इसको धीमी धीमी आंच पर हम भूनेंगे। यहाँ पे भूनते समय आपको ख्याल ये रखना है कि इसे कंटिन्यू चलाते हुए भूनना है। और दूसरी बात, जो बर्तन लीजिएगा थोड़ा सा भारी लीजिएगा ताकि अच्छे से भून जाए, जले ना। तो यहाँ पे गैस का फ्लेम धीमा रख के मैं इसको भूनूंगी कंटिन्यू। तो यहाँ पे देखिए जैसे जैसे हम इसे भूनते जा रहे हैं इसका कलर चेंज होता जा रहा है। और दूसरी बात, कलर चेंज होने के साथ साथ ये बिल्कुल अच्छे से ऑयल भी छोड़ रहा है।
तो यहाँ पे आपको ख्याल ये रखना है कि इसे कंटिन्यू चलाते हुए भूनना है और गैस का फ्लेम मीडियम रख के भूनना है। हाई फ्लेम पे भूनने की गलती मत करना, नहीं तो क्या होगा, मसाला बहुत ही जल्दी जल जाता है। तो यहाँ पे देखिए तीन मिनट हो चुके हैं, मसाला हमारा अच्छे से भुन गया है और यहाँ पे देखिए साइड साइड में बिल्कुल अच्छे से ऑयल छोड़ना शुरू कर दिया है। तो मैंने इसमें कम ऑयल डाला है, अगर आप चाहें तो और ऑयल भी डाल सकते हैं या फिर आप मुझसे भी कम डाल सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए जो हमने प्याज डाली थी भून के, उससे की वजह से कितना प्यारा सा कलर आ गया है, कितना बढ़िया कलर आ गया है। तो यहाँ पे देखिए मसाला अच्छे से भुन गया है और इस तरीके से ड्राई होने लगा है, पैन छोड़ने लगा है और इस तरह से सिमटने लगा है। तो मसाला भूनने में टोटल मुझे चार मिनट का टाइम लगा है, इससे ज़्यादा नहीं लगेगा, इससे कम नहीं लगेगा आपका। जब मसाला बिल्कुल अच्छे से ऑयल छोड़ने लगेगा तब इसमें हम डाल देंगे पानी। तो यहाँ पे देखिए मैंने पानी डाल दिया है, इसलिए डाल दिया है क्योंकि हम इसको इस तरीके से पानी डालने के बाद मिक्स कर देंगे तो मसाला हमारा और अच्छे से भुनेगा, जलेगा नहीं। तो यहाँ पे अब हम मसाले को धीमी धीमी आंच पर पकने के लिए फिर से रखेंगे। तो कहेंगे आप लोग पहली बार में क्यों नहीं भुना? पहली बार में जब आप भूनते हैं तो वो टेस्ट नहीं निकलता है, ना ही ऑयल इसका रिलीज़ होता है। तो यहाँ पे हम धीमी धीमी आंच पर इसको पकने देंगे। जब तक ये पक रहा है तब तक हम दूसरा काम करेंगे, इसे साइड में रख देंगे। तो यहाँ पे देखिए मैंने पैन चढ़ा दिया है। पैन बिल्कुल अच्छे से गर्म हो जाएगा तब आगे का काम करेंगे। अगर आप चाहें तो तावा भी ले सकते हैं। यहाँ पे देखिए ये जो बैटर था ये देखिए कितना अच्छे से गाढ़ा हो गया है और हमारी दाल बिल्कुल अच्छे से फूल गई है और इस तरीके से ये थिक हो गया है। ये देखिए कितना पतला था और कितना ज़्यादा थिक हो गया है। अगर आपको बहुत ज़्यादा थिक लगे तो आप क्या कर सकते हैं, इसमें दो से तीन चम्मच पानी डाल सकते हैं। तो हमने इसको रेस्ट करने का टाइम दिया था, तो हम इसमें कोई भी बेकिंग पाउडर या सोडे का इस्तेमाल नहीं करेंगे, तब भी हमारा नाश्ता काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट बनेगा। तो यहाँ पर देखिए पैन को अच्छे से गर्म करके इस तरीके से चेक करना है, हथेली को ऊपर रखना है। गर्माहट महसूस हो रही है तो समझ जाइए पैन गर्म हो चुका है। पैन को आपको गर्म करना है, ओवर गर्म नहीं करना है, धुआं नहीं निकलना चाहिए। इस recipe को बनाने के लिए आप थोड़ा सा ऑयल डालेंगे, आप घी और बटर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं और इस तरीके से पूरे पैन में फैला लेंगे। तो ये नाश्ता आप बच्चों को टिफ़िन बॉक्स, पति को लंच बॉक्स में दे सकते हैं। अगर आप डाइटिंग कर रहे हैं तो आपके लिए बहुत ही बढ़िया recipe है। इससे आपका पेट तो बढ़ेगा लेकिन वेट नहीं बढ़ेगा। तो यहाँ पे देखिए एक कड़छी मैंने ले लिया है। फिर इसके बाद वापस से हम एक कड़छी ले लेंगे। तो टोटल हम दो चम्मच बैटर का इस्तेमाल करेंगे और इसको हम इस तरीके से फैलाएंगे। यहाँ पे आपको ख्याल ये रखना है कि इसे ना बहुत ज़्यादा मोटा बनाना है और ना बहुत ज़्यादा पतला बनाना है और ना बहुत ज़्यादा बड़ा बनाना है। अगर आप बहुत ज़्यादा बड़ा बना देंगे तो आपको पलटने में दिक्कत होगी। और यहाँ पे देखिए इस तरीके से हो गया है ये रेडी, यानी हमने डाल दिया है। अब इसको धीमी धीमी आंच पर दो मिनट के लिए पकने देंगे। अगर आपको कुरकुरा और क्रिस्पी चाहिए तो आपको इसके ऊपर कवर नहीं करना है, यानी ढक्कन नहीं लगाना है।
अगर आपको सॉफ्ट चाहिए ज़्यादा और जल्दी चाहिए तो आप कवर लगा लीजिए। तो मुझे तो कुरकुरा और क्रिस्पी चाहिए, इसीलिए मैं इसको दो मिनट के लिए धीमी धीमी आँच पे पकाऊंगी। हाई फ्लेम पे नहीं पकाना है, नहीं तो क्या होगा, ऊपर से कलर पकड़ लेगा, अंदर से कच्चा रहेगा, कुरकुरा नहीं बनेगा। अगर बहुत ज़्यादा लो फ्लेम पे पकाएंगे तो बहुत ज़्यादा ऑयली बनने का खतरा है। तो चलिए अब हम क्या करेंगे, इसको दो मिनट पकने के बाद आपसे मिलते हैं। तो फ्रेंड दो मिनट हो चुका है इसको पकते हुए। ये देखिए ऊपर से बिल्कुल अच्छे से ड्राई होने लगा है। अब इसको पलटने का बहुत ही आसान तरीका बताएंगे। इस तरीके से चिमटा लीजिए और इसके तरीके से पलट दीजिए, बिल्कुल भी टूटेगा नहीं, ना ही आपका हाथ जलेगा। बहुत ही सेफ तरीका है ये। अब इसको दूसरे साइड भी दो मिनट पका लेंगे। टोटल इसको बनने में चार मिनट का टाइम लगेगा और प्रोटीन और कैल्शियम से भरपूर नाश्ता हमारा बनकर रेडी हो जाएगा, जिसे खा के आपका पेट तो बढ़ेगा लेकिन वेट नहीं बढ़ेगा और हेल्दी रहेंगे आप और आपकी बहुत सारी बीमारियों का इलाज हो जाएगा। तो फ्रेंड दो मिनट हो चुका है दूसरे साइड से भी पकते हुए। चलिए इसको पलट कर देख लेते हैं। तो ये देखिए कितना बढ़िया तरीके से कुक हो गया है, बिल्कुल अच्छे से डन हो गया है। अब चलिए इसको सर्व करके इसका फाइनल रिजल्ट आपको दिखाते हैं। तो फ्रेंड देखिए इस तरीके से हमारा मज़ेदार सा कैल्शियम और प्रोटीन से भरपूर नाश्ता बनकर रेडी हो चुका है। चलिए आपको करीब से दिखा देते हैं कितना ज़्यादा खूबसूरत बना है, बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी है। ये देखिए बिल्कुल भी ऑयली नहीं है। इस तरीके से हम हथेली पर इसको प्रेस कर रहे हैं तो ऑयल बिल्कुल भी नज़र नहीं आ रहा है और कितना ज़्यादा सॉफ्ट है। ये देखिए हाथ में ले रहे हैं, मुट्ठी में बांध रहे हैं तो बिल्कुल बंध रहा है। अब मैं आपको तोड़ कर दिखाती हूँ कितना ज़्यादा सॉफ्ट होने के साथ साथ अंदर तक कुक हुआ है। और इसे मैंने सर्व किया है केचप के साथ। केचप के साथ जो इसका कॉम्बिनेशन है बहुत ही मज़ेदार लगता है। ये मेरा होममेड केचप है। अगर आपको इसकी recipe चाहिए तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करना, मैं आपके साथ शेयर करूंगी। आप इसे बच्चों के टिफिन बॉक्स में और पति के लंच बॉक्स में दे सकते हैं। काफ़ी ज़्यादा गर्म है। अगर आप डाइटिंग करें तो इस recipe को ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ज़्यादा हेल्दी recipe है। तो चलिए इस recipe को हम साइड में रखते और अपनी दूसरी recipe की तरफ बढ़ते। और आपको कौन सी recipe ज़्यादा अच्छी लगी कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। दोनों ही recipe अपनी जगह पे बेस्ट है और दोनों का कॉम्बिनेशन बहुत ही अच्छा लगता है। आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो देखिए इस recipe में अगर आपको कुछ भी अच्छा लग रहा हो तो प्लीज़ एक लाइक अभी दे दीजिए। चलिए इसको साइड में रखते हैं और अपना हम मसाला देख लेते हैं, वो पक गया होगा। तो फ्रेंड देखिए दो से तीन मिनट हो चुका है इसको पकते हुए। यहाँ पे देखिए मसाले ने बिल्कुल ऑयल छोड़ दिया है। अब आप देख सकते हैं मसाले का जो कलर है वो कितना अच्छा हो गया है और मसाला हमारा बहुत ही अच्छे से भुन गया है। यहाँ पे आपको ख्याल ये रखना है कि मसाले को जो मैंने बताया था उसी तरीके से भूनना है, उससे बहुत ही अच्छा सा टेस्ट आएगा। यहाँ पे जब देखिए बिल्कुल अच्छे से ऑयल छोड़ना शुरू कर दे तो आप कहेंगे पहली बार में क्यों नहीं भून लिया, पहली बार में भूनते तो मसाले जलने का डर रहता। अब हम इसको जितना ही भूनेंगे लेकिन मसाले हमारे अच्छे से पक गए हैं तो अब ये जलेंगे नहीं। तो यहाँ पे देखिए इस तरीके से हमारा बिल्कुल अच्छे से भुन गया है। अब गैस के फ्लेम को मैंने हाई कर दिया है और इस तरीके से हम इसको 10 से 15 सेकंड हाई फ्लेम पे भूनेंगे। जब ये भुन जाएगा तब इसमें एक बड़ा गिलास पानी ऐड कर देंगे।
ये देखिए, आप देखिए ग्रेवी का जो कलर है वो कितना बेहतरीन आया है और कितना बढ़िया तरीके से ये जो नारियल हमने पीसा था, इस तरीके से हमने इसको दरदरा पीसा था तो ये देखिए वाइट वाइट तरीके से आ रहा है। इससे जो ग्रेवी का टेक्सचर है वो भी बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लगेगा और नारियल का बहुत ही अच्छा सा टेस्ट आएगा। तो यहाँ पे अब हम क्या करेंगे, इसको हम लो फ्लेम पे कर देंगे और हमारा जो रखा हुआ था उसके साथ काम करेंगे फटाफट। अब ये जो बचा हुआ मिश्रण है इसमें हम अपना पालक वाला पेस्ट डाल देंगे सारा का सारा। और अब इसको अच्छे से मिलाते हुए इसका आटा लगाएंगे। तो यहाँ पे हमें अलग से पानी डालने की ज़रूरत नहीं है, जो हमारा पालक का पेस्ट है उसी में बिल्कुल अच्छे से इस तरह से मिल जाएगा। अगर आपको लगे कि ये थोड़ा सा चिपचिपा हो रहा है तो आप इसमें थोड़ा सा बेसन डाल सकते हैं, भून के, कच्चा मत डालिएगा। लेकिन अगर आप मेरे मेज़रमेंट के साथ काम करेंगे तो आपका बिल्कुल भी इस तरीके से लूज़ नहीं होगा, जैसा मेरा हार्ड है उसी तरीके से आपका भी बन जाएगा। और अब इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा सफ़ेद तिल, जिससे बहुत ही सुंदर सा लुक आएगा। अगर आपके पास सफ़ेद तिल ना हो तो आप इसकी जगह पे कलौंजी डाल सकते हैं। ये देखिए इस तरीके से हो गया है। अब थोड़ा सा इसके ऊपर ऑयल डालेंगे, एक से दो बूंद, और ऑयल डाल के इसको वापस से चिकना कर लेंगे। और ये देखिए इस तरीके से रेडी हो गया है। अब हम इसको बनाने का काम करेंगे। कैसे बनाना है उसको हाथ को वॉश करने के बाद लेके आते हैं, फिर उसके बाद आपको बताते हैं। तो यहाँ पे देखिए हाथों को अच्छे से वॉश कर लिया है। यहाँ पे मैंने चकला ले लिया है। अब इसके ऊपर हम थोड़ा सा ऑयल डालेंगे, आप घी बटर भी डाल सकते हैं, और इस तरीके से अपनी हथेली में भी लगा लेंगे। और यहाँ पे अपना अब हम मिश्रण ले लेंगे और इसको हम 10 से 15 सेकंड मस लेंगे। मसलने से दो फ़ायदे होंगे, एक तो हमारा ये जो है मिश्रण बिल्कुल अच्छे से चिकना हो जाएगा और दूसरा फ़ायदा ये होगा हमें recipe बनाने में कोई भी दिक्कत नहीं होगी। अब इसको हम बनाना शुरू करेंगे। यहाँ पे हम इस तरीके से इसके भाग डिवाइड कर देंगे। यहाँ पे आपको ख्याल ये रखना है कि इसे बहुत ज़्यादा बड़ा नहीं रखना है और बहुत ज़्यादा छोटा नहीं रखना है। ये देखिए जैसे मैं कर रही हूँ उसी तरीके से आप काम करेंगे तो आपका रिज़ल्ट बहुत ही अच्छा आएगा। ये देखिए इस तरीके से हमने ले लिया है। अब अपनी हथेलियों पे ऑयल लगा के इस तरीके से हम इसको गोल करेंगे। ये देखिए, और इस तरीके से हम इसको टिक्की का शेप दे देंगे। ये देखिए बहुत ही आसान है। इस तरीके से गोल करने के बाद इसको चपटा कर देना है। यहाँ पे जो इसकी थिकनेस है वो हमने बहुत ज़्यादा ना मोटी रखी है और ना बहुत ज़्यादा पतली। तो यहाँ पे आप इसे कोई और शेप भी दे सकते हैं, ज़रूरी नहीं कि आप इसे गोल ही बनाएं, आप इसे फोर एंगल का शेप दे सकते हैं, आप इसको बेल के काट भी सकते हैं, आप इसे थ्री एंगल का भी बना सकते हैं। लेकिन मुझे इस तरीके से बनाना है जिससे जब मैं मेहमानों को इसे सर्व करूँ तो मेहमान इसको खा के खुश हो जाए और देखने में लुक बहुत प्यारा आए।
तो आपकी अपनी मर्ज़ी, आप जैसा चाहे वैसा बना सकते हैं। तो चलिए फटाफट सारे बना लेते हैं। तो फ्रेंड देखिए इस तरीके से मैंने सारे बना लिए। आप इस तरीके से बना के इसे हवाबंद डिब्बे में भर के रख ही सकते हैं। जब आपका मन करे या रेसिपी खाने का दिल करे आप गर्मा गर्म बना सकते हैं। यहाँ पे अब इसको बनाने के लिए इस तरीके से हम ये बर्तन ले लेंगे और अब इसके ऊपर थोड़ा सा ऑयल लगाएंगे। तो यहाँ पे मैं ब्रश से लगा रही हूँ, आप चाहे तो फिंगर से भी अप्लाई कर सकते हैं अगर आपके पास ब्रश ना हो तो। ये देखिए अच्छे से हम इसको ग्रीस कर लेंगे और अब इसको हम थोड़ी थोड़ी दूरी पे इस तरीके से लगाएंगे। यहाँ पे आपको ख्याल ये रखना है कि इसको आपस में चिपकाना नहीं है, थोड़ा थोड़ा दूरी पे लगाना है। ये देखिए इस तरीके से थोड़ी थोड़ी सी दूरी रखिएगा ताकि जब ये पक जाए तो आपस में चिपके ना। तो चलिए अब चलते हैं इसको बनाने के प्रोसेस की तरफ। तो फ्रेंड आ गए गैस की तरफ। यहाँ पे देखिए जो हमने ग्रेवी बना के रखी है ये जब तक पकेगी इसी के ऊपर ये हमारा स्टीम हो जाएगा। तो यहाँ पे हम इसको रख देंगे और इसको कवर कर देंगे और मीडियम फ्लेम पर तीन मिनट तक स्टीम करेंगे। तीन मिनट से ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। और यहाँ पे आपको ख्याल ये रखना है कि इसे बीच में खोल के देखने की गलती नहीं करनी है। तीन मिनट में हमारी नीचे की ग्रेवी भी बन जाएगी और ऊपर भी ये पक जाएगा। एक टाइम में हम दो काम कर रहे हैं। तो चलिए दो मिनट के बाद आपको मिलते हैं, दो से तीन मिनट के बाद। तो फ्रेंड तीन मिनट हो चुका है इसको पकते हुए। चलिए खोल के देख लेते हैं। तो ये देखिए बिल्कुल अच्छे से स्टीम हो चुके हैं। अब हम क्या करेंगे, केयरफुली आराम से इसको उतार लेंगे। इसके नीचे हल्का सा गर्म है, यहाँ पे आपको दिखा देते हैं जो हमारी ग्रेवी थी वो भी बिल्कुल अच्छे से कुक हो गई है। अब इसके अंदर हम फटाफट डाल देंगे। तो अब इसको पकने में बहुत ही कम टाइम लगेगा, ठंडा नहीं करना है, गर्मा गर्म ही डालना है ताकि ये बिल्कुल अच्छे से इसके अंदर जाके पूरी ग्रेवी को अपने अंदर ले ले आराम से। अगर आप ठंडा करके डालेंगे तो अच्छा रिजल्ट नहीं आएगा। अगर आप इसको नाश्ते के तौर पे खाना चाहते हैं तो आप इसको ऐसे भी खा सकते हैं चटनी के साथ। अगर आप चाहें तो क्या कर सकते हैं, आप इसको ठंडा करके फ्राई कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए इस तरीके से हम इसको मिक्स कर देंगे। ये देखिए ग्रेवी कितनी अच्छे से कुक हो गई है। और थोड़ा सा इसके अंदर हरा धनिया डालेंगे लास्ट में। और अब हम डालेंगे गरम मसाला, जो हम डालेंगे आधा छोटा चम्मच गरम मसाला और धनिया आपको लास्ट में डालना है। इससे क्या होगा कि ये बहुत ही अच्छा सा कलर भी आएगा। अगर गरम मसाला आप पहले डाल देते हैं तो ग्रेवी का कलर बेकार हो जाता है। और अब इसको हम कवर करके एक मिनट और पकाएंगे और एक मिनट में ही ये बिल्कुल अच्छे से हमारी मज़ेदार सी बेसन की सब्ज़ी रेडी हो जाएगी, जो प्रोटीन से भरपूर है। तो चलिए दो मिनट और पका लेते हैं, फिर आपसे मिलते हैं। तो फ्रेंड दो मिनट हो चुका है सब्जी को पकते हुए। चलिए खोल के देख लेते हैं। सब्जी देखिए बिल्कुल अच्छे से पक गई है, ऑयल भी ऊपर आ चुका है। अब गैस के फ्लेम को हम बंद कर देंगे और आपको सब्जी को सर्व करके इसका फाइनल रिजल्ट दिखाते हैं। ये देखिए हमारी सब्जी कितनी बेहतरीन बनी है।
ग्रेवी का जो टेक्सचर है वो मैंने थोड़ा सा गाढ़ा रखा है, आप चाहे तो इसको पतला भी कर सकते हैं। ये देखिए, अभी मैं आपको इसको कट करके भी दिखाऊंगी कितने अच्छे से हमारी ये सब्जी डन हुई है। और इस सब्जी के वो आप नान रोटी के साथ, चपाती के साथ या फिर आप राइस के साथ दिखा सकते हैं। तो मैंने इसको पराठे और नान के साथ खाने के लिए बनाया है, इसलिए मैंने ग्रेवी को थोड़ा सा गाढ़ा रखा है। आप चाहे तो पतला भी रख सकते हैं, आपकी अपनी मर्ज़ी है। ग्रेवी का जो टेक्सचर है बहुत ही ज़्यादा क्रीमी है। तो चलिए इसको सर्व करके आपको इसको हम दिखाते हैं फाइनल रिजल्ट। तो फ्रेंड बनकर रेडी हो चुकी है हमारी मज़ेदार सी सब्जी। देख लीजिए इसका फाइनल रिजल्ट कितना ज़्यादा खूबसूरत लग रहा है। सब्जी जितनी ज़्यादा देखने में खूबसूरत लग रही है, खाने में से ज़्यादा स्वादिष्ट है। और यहाँ पे देखिए बिल्कुल अच्छे से ये देखिए टूट रहा है, यानी बिल्कुल अच्छे से कुक हुआ है। यहाँ पे ग्रेवी का टेक्सचर मैंने थोड़ा सा गाढ़ा रखा है, देखिए, लेकिन क्रीमी टेक्सचर है। बहुत ही बढ़िया तरीके से ग्रेवी हमारी बनी है। और जो टिप एंड ट्रिक दी है उसी तरीके से फॉलो करके बनाएंगे तो आपकी recipe बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार बनेगी। ये सब्जी प्रोटीन से भरपूर है, कैल्शियम से भरपूर है, आयरन से भरपूर है और आप बच्चों के क्या बड़ों को भी खिला सकते हैं। सभी लोग आप इसे मांग मांग के खाएंगे। बहुत ही बढ़िया recipe बनी है। ये देखिए कितने ज़रा सॉफ्ट है, चम्मच लगाते ही टूटे जा रहे हैं क्योंकि हमने इसको अच्छे से स्टीम करके इसके अंदर डाला है, तो बिल्कुल ग्रेवी इसके अंदर समा गई है। तो इस सब्जी को आप पराठे के साथ, चपाती के साथ, नान के साथ, किसी के साथ दिखा सकते हैं, या फिर आप इसको राइस के साथ खाना चाहें तो ग्रेवी को थोड़ा सा पतला कर सकते हैं। आप इसे बच्चों के टिफिन बॉक्स और पति के लंच बॉक्स में भी दे सकते हैं। बहुत ही मज़ेदार सी recipe है। जब आपके यहाँ मेहमान आए तब भी आप इसे ट्राई कर सकते हैं। तो चलिए, मुझसे तो वेट नहीं हो रहा है, मैं जा रही हूँ इसे एंजॉय करने। आप भी बनाइए, खाइए, अपनी फैमिली वालों को खिलाइए। और recipe कैसी लगी प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और मेरी मेहनत में अगर आपको ज़रा भी खुशी मिली हो और ज़रा भी कुछ अच्छा लगा हो तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर दे दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Love you all, bye and take care.